Mahabharat न सपाट कहानी है और न ही इसके अंतर्गत भाग लेने वाले लोग सरल चरित्र की थी। उसके कई चरित्र मायावी व करिश्माई थी। उनमें कई देवता, गण, यक्ष व राक्षस के अंश या अवतार थे। आज हम चर्चा करेंगे Mahabharat के कालजयी व कालातीत चरित्रों की। इस कड़ी में एक प्रसंग और जोड़ दे। यदि हम सनातन ग्रंथों को पढ़ते हैं, उनके अधिकांश मुख्य चरित्र किसी न किसी के पुनर्जन्म या अवतार ही रहे हैं। सर्वप्रथम मान सनातन ग्रंथों को कोटि कोटि नमन। इस कड़ी में पहला नाम आता है कृष्ण का। सब जानते हैं कि वो विष्णु के 10 अवतारों में 8वें अवतार थे। विष्णु ने 64 कलाओं से युक्त होकर ये अवतार लिया था। इन्होंने भारत युद्ध में अर्जुन के सारथी की भूमिका निभाई थी। इस कड़ी में अगला नाम है भीष्म का। कुरुकुल ज्येष्ठ भीष्म ध्यो नामक वसु के अवतार थे। वसु इंद्र या विष्णु के रक्षक देवता हैं, जिनकी संख्या 8 बताई गई है, जिन्हें अष्टवसु कहा जाता है। वशिष्ठ ऋषि के श्राप के कारण इन आठों को धरती पर जन्म लेना पड़ा तथा उनमें सिर्फ भीष्म ही बचे थे, बाकी को गंगा ने जल में बहा दिया था। अगला नाम है द्रोण का। द्रोण कौरवों व पांडवों के गुरु हैं। इन्हें बृहस्पति देवता का अवतार बताया जाता है। बृहस्पति ने सप्तर्षि भारद्वाज के घर द्रोण रूप में जन्म लिया था। बृहस्पति को देवताओं का गुरु कहा जाता है। अगला नाम है बलराम का। कृष्ण के बड़े भ्राता बलराम शेषनाग के अवतार थे। शेषनाग क्षीर सागर में विष्णु के शयन बने हुए हैं। राम के भाई लक्ष्मण भी शेषनाग के ही अवतार थे। अगला नाम है अर्जुन का। Mahabharat के नायक व जग श्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन को इंद्र का अंश माना जाता है। कुंती ने अपने दिव्य मंत्रों के उच्चारण से इंद्र का आह्वान किया था, तब इंद्र के आशीर्वाद से अर्जुन हुए। अगला नाम है कर्ण का। पांडु अर्धांगिनी कुंती ने लोकलाज के कारण कर्ण को नदी में बहा दिया था। धनुर्विद्या उपकारी कर्ण को सूर्य का अंश माना जाता है। कर्ण सूर्य के आशीर्वाद से कवच कुंडल सहित पैदा हुआ था। हालांकि उसका लालन पालन अधिरथ व राधा नामक दंपति ने किया था। अगला नाम है युधिष्ठिर का। युधिष्ठिर को यमराज का अंश माना जाता है, इसलिए उन्हें धर्मराज भी कहा जाता है। यह पांडवों में मात्र एक थे जिन्हें मृत्यु के बाद स्वर्गलोक मिला था। इस कड़ी में अगला नाम है Vidur का। बाकी सभी महाभारतीय चरित्र एक देवता के अवतार या अंश थे, लेकिन Vidur दो देवताओं के अंश से जन्मे। Vidur यम व सूर्य के अंश माने जाते हैं। अणि मांडव्य ऋषि के श्राप के कारण इन्हें भूलोक में जन्म लेना पड़ा।
अगला नाम है अश्वत्थामा का। अश्वत्थामा को शिव, काल, यम और क्रोध का अंश माना जाता है। इन्हें कृष्ण ने श्राप दिया कि तुम्हारी मृत्यु के बाद भी मुक्ति नहीं होगी। अश्वत्थामा आज भी जीवित हैं। अगला नाम है भीम का। भीम को पवन देवता का अंश माना जाता है। उन्हें सभी 100 कौरवों का वध किया था। हनुमान जी पवन के पुत्र थे, इसी कारण वे दोनों देव भाई थे। इसमें अगला नाम है नकुल और सहदेव का। पांडु और माद्री के ये जुड़वा संतान थे। ये अश्विन देवता, नासत्य और दस्त्र के अंश माने जाते हैं। नकुल Mahabharat का सबसे सुंदर चरित्र था, जबकि सहदेव भविष्य को देख सकता था। इस कड़ी में अगला नाम है दुर्योधन का। वेद व्यास लिखे हरिवंश पुराण और श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार दुर्योधन कली नामक राक्षस का अवतार था। उसके लक्षण देखकर ऐसा ही लगता है। इसमें अगला नाम है 100 कौरवों का। दुर्योधन के 100 भाई पुलस्त्य वंश के राक्षस के अंश अवतार थे। अगला नाम है कृपाचार्य का। कहते हैं कि Mahabharat के समय में शिव के एक गण ने कृपाचार्य का अवतार लिया था। उन्हें चिरंजीवी होने का वरदान प्राप्त है। वो युद्ध के अंत में कौरवों की तरफ से बचने वाले 3 योद्धाओं में से एक थे। इस कड़ी में अगला नाम आता है गांधारी का। गांधारी को मति का अवतार बताया जाता है। उन्होंने गांधार नरेश सुबल के घर जन्म लिया था। उन्हें वेद व्यास के आशीर्वाद से 100 पुत्र व एक कन्या हुई। अगला नाम है द्रौपदी। देवी इंद्राणी ने द्रौपदी के रूप में जन्म लिया था। इनके पांचों पुत्र प्रतिविंध्य, सुतसोम, श्रुतिकृति, शतानिक, श्रुतसेन, विश्वदेव गण के अवतार थे। अगला नाम है शकुनी का। जन प्रचलित है कि शकुनी द्वापर युग के अंश के अवतार थे। इन्होंने अपनी बहन गांधारी के अंधे जीवन का बदला लेने के लिए Mahabharat करवाई। अगला नाम है अभिमन्यु का। अभिमन्यु को चंद्रमा के पुत्र वर्चा का अवतार माना जाता है। अगला नाम है रुक्मिणी का। रुक्मिणी को स्वयं लक्ष्मी का अवतार माना जाता है। इसमें अगला नाम है वेद व्यास का। वेद व्यास को ब्रह्मा जी का साक्षात अवतार माना जाता है। इनके अलावा Mahabharat काल में शिशुपाल हिरण्यकश्यप का, धृष्टद्युम्न अग्नि का, वासुदेव कश्यप ऋषि का, दुर्वासा शिव का, सात्यकी मस्त गण का अवतार माने जाते हैं। इसी प्रकार के और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।